आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
दीवानी परिसर में लगाई गई राष्ट्रीय लोक अदालत में सबसे अधिक बैंकों के स्टॉल लगाए गए थे, लेकिन बैंक के अधिकारियों ने समस्या समाधान के बजाय वादकारियों को बैंक में आने की बात बोलकर टरकाने का प्रयास किया। वहीं टोरेंट पावर का स्टॉल न लगने से वादकारियों को इधर उधर भटकना पड़ा। दीवानी परिसर में लगने वाली राष्ट्रीय लोक अदालत में न्यायिक अधिकारी अधिक से अधिक वादों का निस्तारण करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन बैंक के अधिकारी कर्मचारी समाधान करने के बजाय वादकारियों को गुमराह कर बैंक में आने को बोल देते हैं। इसके चलते वादकारियों को परेशानी का सामना करना पड़ा।
वादकारी जो पुराने ऋण हैं उनमें जो है ओटीएस चल रहा है, काफ़ी हुआ भी है। ज़्यादातर तो समस्या का समाधान हो रहा है और जिसका नहीं हुआ होगा वो बात अलग चीज़ है। काउंटर तो सारी बैंक है, जिले की जितनी बैंक है।
राष्ट्रीय लोक अदालत में हर क्षेत्र के अमीनों को भी बुलाया गया। अमीनों का कहना है कि लोक अदालत में आने वाले हर वादकारी की समस्या का समाधान किया जा रहा है। बैंक लोन से संबंधित अधिक मामले देखे गए। कैंप पर वादकारी पहुंचे, लेकिन अधिकारियों की लापरवाही से समस्या का समाधान नहीं हो सका। फतेहाबाद रोड स्थित बुडेरा के रहने वाले मोहन सिंह बिजली के बिल की समस्या का समाधान कराने पहुंचे, लेकिन मोहन सिंह का कहना था कि लोक अदालत में टोरेंट पावर का कैंप ही नहीं लगाया गया, जिससे वह परेशान हो रहे हैं।
ये मेरा बिजली का बिल था सर, ये 2010 में जब टोरेंट पावर आई थी तब मेरा एक वहाँ पे कारोबार चल रहा था फतेहाबाद रोड। हो गई। उसके बाद मैंने अपना कारोबार शुरू किया तो इन्होंने मेरा कनेक्शन काट दिया। कनेक्शन काटने के बाद जब मैं यहाँ पर इनके पास गया तो उस टाइम पे मेरा पचपन हज़ार का इन्होंने बिल बनाया बंद का। कोई मीटर मेरी पाँच हज़ार की लाइट भी नहीं फूकी। लोक अदालत में जब मैं कर की मैंने पेपर की कटिंग देखी, ये पेपर की कटिंग कल मैंने देखी, तो पेपर की कटिंग देखने के बाद फिर मैं यहाँ पर लोक अदालत में आया तो यहाँ पर टोरेंट का कोई वहाँ पर लगा, बिजली विभाग का कोई ऑफिस नहीं लगा हुआ है, कोई कैंप नहीं लगा हुआ है। हर काफ़ी दिक्कत हो रही है इतनी दूर से आने के बाद, गर्मी में चक्कर, कोई बताने को तैयार नहीं है। कोई बैंक का लगा हुआ है, कोई किसी का लगा हुआ है, लेकिन बिजली का कोई नहीं लगा हुआ है।
राष्ट्रीय लोक अदालत में सबसे अधिक मामले बैंक लोन के चिन्हित किए गए। वादकारी लोक अदालत में वादों का निस्तारण कराने के लिए आए, लेकिन अधिकारियों ने साफ बोल दिया कि समाधान यहां नहीं बैंक में होगा। वादकारियों का कहना था कि अगर समाधान बैंक में होगा तो फिर राष्ट्रीय लोक अदालत में क्यों बुलाया है। इस तरह कई वादकारियों की समस्या देखने को मिली। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।